Welcome to our YouTube channel Students Guide. Dear viewers, आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि जेके पास ने जो आपके लिए सिलेबस रखा है सोशल साइंसेज में, जो टेन मार्क्स हैं Project Work और इंटरनल असेसमेंट के, वो आपको कैसे करने हैं। सबसे पहले बताते चलें आपको कि economics, disaster management and road safety education जो टाइटल फोर है या फोर्थ, जो फोर्थ बुक है आपकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स के अलावा, इसमें पहले दो चैप्टर्स जो थे, एक है understanding J and K economy, वो आपको एग्जाम में आएगा, उसके नौ मार्क्स हैं, ठीक है। और उसके बाद है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, दूसरा चैप्टर, इसके छः मार्क्स हैं, ये पंद्रह मार्क्स आपको एग्जाम में आएँगे। इसके बाद बचते हैं दस मार्क्स, वो दस मार्क्स आपको protecting our selves from disasters इसी में आएँगे। इसमें पाँच मार्क्स हैं, मीन्स रोड सेफ्टी के पाँच मार्क्स और जो है Disaster मैनेजमेंट के पाँच मार्क्स हैं। अब आपको इसमें क्या करना है, रोड सेफ्टी और protecting our selves from disasters, ये दोनों जो है ये आपको फाइनल एग्जाम में नहीं आएँगे, बल्कि इस पे आपको Project करना है, Project बनाना है। तो आपको बताते चलें कि Project कैसे बनाना है। यहाँ पे जेके बास ने जो सिलेबस में आपको Project Work के लिए सिलेबस प्रोवाइड किया है वो आप देखोगे। <clears throat> Project Work के लिए टेन पीरियड्स में आपको ये कंप्लीट करना है School में ही। तो Project जो है जो आप बनाओगे इसके पाँच मार्क्स हैं, ठीक है। और दूसरा पार्ट इसका जो है इंटरनल असेसमेंट, उसके पाँच मार्क्स है। तो ये दो हिस्सों में डिवाइड होता है। मीन्स आप अगर असाइनमेंट पे या Project बनाते हो किसी भी तरह का और वो सबमिट करते हो, उसके आपको सिर्फ फाइव मार्क्स मिलेंगे और फिर एग्ज़ाम भी लिया जाएगा आपको वहीं पे, जैसे प्रैक्टिकल्स में होता है, और उसके पाँच मार्क्स होंगे। अच्छा, अब जो Project बनाना है आपको, जो आपको असाइनमेंट टाइप Project बनाना है वो किस पे बनाना है आपको याद रखना है। Every student has to compulsory undertake project work on theme road safety education, यानी रोड सेफ्टी education जो है इसी थीम पे आपको Project बनाना है। फिर आप इसमें बहुत सारे टॉपिक्स हैं, कोई एक टॉपिक चूज करके या टीचर आपको असाइन कर सकता है कोई टॉपिक, उसी टॉपिक पे आप असाइनमेंट बनाओगे, Project बनाओगे। तो इसमें एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या रहते हैं। The overall objective of the project work is to help students gain an insight and pragmatic understanding of the theme. It should also help in enhancing the life skills of the students. तो इसमें आपको एक pragmatic, एक practical, uh, मतलब अंडरस्टैंडिंग हासिल करनी है Project बना के। आपको समझ आ जाना चाहिए कि ये जो रोड सेफ्टी education है, रोड सेफ्टी रूल्स है, इनको कैसे फॉलो किया जा सकता है, ये कितने अहम है, इसके बारे में आपको जानकारी मिलनी चाहिए जब आप Project बनाओगे।
Students may go out for collecting data and use different primary and secondary uh, resources to prepare the project. Project बनाने के लिए आप बाहर भी जा सकते हो। फॉर एग्जांपल जो सोमो स्टैंड्स होते हैं, बस स्टैंड्स होते हैं, ड्राइवर्स होते हैं, उनसे आप डेटा कलेक्ट कर सकते हो, या पुलिस स्टेशन होते हैं वहाँ से आप डेटा कलेक्ट कर सकते हो इन सारी चीज़ों के बारे में, एक्सीडेंट्स के बारे में, रूल्स के बारे में, पेनल्टीज़ जो हो कि ली जाती हैं इन ड्राइवर से, बाकी से जो ब्रेक करते हैं रूल रूल्स को। तो ये सारे सारा डेटा जो है, इन्फॉर्मेशन जो है, आप वहाँ से भी कलेक्ट कर सकते हो। If possible various forms of art may be integrated in the project. तो इस प्रोजेक्ट में आर्ट वर्क भी इंट्रोड्यूस किया किया जा सकता है, पेंटिंग वगैरह, <clears throat> ये ज़रूरी नहीं है। The distribution of marks over different aspects relating to project work is as follows. तो आपको जो फाइव मार्क्स प्रोजेक्ट में मिलेंगे उसमें क्या क्या होना चाहिए। Number one, content accuracy, originality and analysis, यानी आप कितना ओरिजिनल बनाते हो, आपके आइडियाज़ कितने ओरिजिनल हैं, आपका कंटेंट कितना एक्यूरेट है, सही कितना है, इसकी आपको दो मार्क्स मिलेंगे। प्रेजेंटेशन एंड क्रिएटिविटी, आप किस हिसाब से इसको प्रेजेंट करते हो, प्रोजेक्ट कैसे बनाते हो, इसका जो फॉर्मेट है, इसकी जो प्रेजेंटेशन है वो क्या है, किस हिसाब से है, और क्रिएटिविटी कितनी है आप में, वो डिटरमाइन होगा प्रोजेक्ट पढ़ के ही, तो उसके आपको दो मार्क्स मिलेंगे। और इस इसी प्रोजेक्ट पे आपको क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे। जो प्रोजेक्ट आपने बनाया इस पे वाइवा वोस भी होगा, इस पे थोड़ा वाइवा भी होगा, उसके लिए आपको एक मार्क्स। मीन्स जो आपने प्रोजेक्ट बनाया रोड सेफ्टी पे, ठीक है, उसके आपको पाँच मार्क्स होंगे। तो एक और चीज़ जो आप या, आपको याद रखनी है, कुछ और चीज़ें, the projects carried out by the student should be subsequently be shared among themselves through interactive sessions such as exhibitions, panel discussions, etcetera. और हर कोई स्टूडेंट जो है वो अपना अपना प्रोजेक्ट बनाएगा डिफरेंट टॉपिक पे, फिर ये बाकी स्टूडेंट्स के साथ भी शेयर करना है, इस पर डिस्कशंस करनी है, बाकी स्टूडेंट्स को भी दिखाना है कि हमने क्या बनाया, हमने क्या नया सीखा, या हमने कौन सी चीज़ इसमें रिसर्च के तौर पे पेश की है। तो एक इसके अलावा another point, all documents pertaining to assessment under this activity should be uh, meticulously maintained by the concerned schools. In schools को ये मेंटेन करके रखना है, प्रोजेक्ट सेव करके रखने हैं इनकी असाइनमेंट्स, और फिर स्कूल्स को समरी रिपोर्ट भी uh, जो है बनानी है इसकी। ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, इंडिविजुअल वर्क और ग्रुप इंटरेक्शंस के, कैलेंडर एक्टिविटीज़, कौन कौन सी एक्टिविटीज़ स्टूडेंट्स ने की, इनोवेटिव आइडियाज़ क्या पैदा हुए इस प्रोसेस में, और क्वेश्चंस जो आ, पूछे गए वाइवा वोस में, उन क्वेश्चंस का लिस्ट भी बना के रखना होता है स्कूल्स को। इसके अलावा जो टीचर्स हैं और स्टूडेंट्स हैं, प्रोजेक्ट्स और मॉडल्स जो प्रिपेयर किए जाएंगे वो इको फ्रेंडली प्रोडक्ट से बनने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्लास्टिक बाकी चीज़ें जिससे एनवायरनमेंट ख़राब होता हो उन चीज़ों से प्रोजेक्ट नहीं बनाना है। तो रिपो प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो है ये हैंड रिटन होना चाहिए, स्टूडेंट्स ने खुद लिखा होना चाहिए, ठीक है, ये हाथ से लिखना है, प्रिंट करके नहीं लाना है। And it should match with the hand writing of the student, ठीक है, ये लगना चाहिए कि स्टूडेंट ने खुद बनाया है।
अब ये तो हो गया प्रोजेक्ट, आपको याद रखना है जो प्रोजेक्ट आप बनाते हो उसके सिर्फ और सिर्फ पाँच मार्क्स हैं, ठीक। और जो पाँच मार्क्स बचते हैं वो आपकी इंटरनल असेसमेंट में होंगे, ठीक है। इंटरनल असेसमेंट में क्या है, Disaster मैनेजमेंट पे एक एग्ज़ाम टाइप होगा आपको, ठीक है। तो एग्ज़ाम टाइप जो आप पढ़ के आओगे, फिर आपको उसी दिन जिस दिन आप प्रोजेक्ट सबमिट करोगे उस दिन इसका एग्ज़ाम भी होगा। पेन पेपर टेस्ट होगा, मीन्स आपको क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चंस का आंसर लिखना होगा, जैसे आप आंसर लिखते हो एग्जाम देते हो। पेन पेपर टेस्ट के दो मार्क्स हैं, ठीक है। आपको कुछ एक दो क्वेश्चन रखे जाएंगे, आपको उनका आंसर लिखना होगा, तो उसके दो मार्क्स हैं। इसके अलावा ग्रुप डिस्कशंस होगा, डिबेट, रोल प्ले, वाइवा, ठीक है, ग्रुप डिस्कशंस एटसेट्रा, क्विज हो सकता है, तो इसकी, इसमें भी आपको दो मार्क्स मिलेंगे। और पोर्टफोलियो यानी क्लास वर्क, आपको क्लास वर्क क्या रखा जाता है ओवरऑल जब आप पढ़ते हो, ठीक, Disaster मैनेजमेंट जब आप क्लासेस इसकी लो, लोगे तो टीचर आपको क्लास वर्क क्या रखता है, तो टीचर खुद ही फिर अगर देखेगा कि स्टूडेंट ने कितना परफॉर्म किया है उसी हिसाब से वो एक मार्क्स उसको रखेगा, ठीक है। तो ये two plus two plus one five marks होता है। इस तरह हो गया, यानी पाँच मार्क्स जो आते हैं प्रोजेक्ट के आते हैं, जो प्रोजेक्ट आपको रोड सेफ्टी education पे बनाना है, और दूसरे पाँच मार्क्स आते हैं Disaster मैनेजमेंट पे, जिसका आपको असेसमेंट लिया जाएगा, एग्ज़ाम लिया जाएगा, ठीक है। तो ये रहा आपके लिए Project Work। इसके अलावा और भी इंफॉर्मेशन जो भी होगी एग्जाम रिलेटेड हम आपको इस चैनल पे बताते चलेंगे। Thanks for watching this video. Don't forget to subscribe our YouTube channel. Thanks.